नमस्का दोस्तो आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जारें मही माम में जन्मे लोगों के लिए कैसा रहने वाला है साल 2020 में उनके जिन्दगी का सफर दोस्तो मही महीने में जन्मे लोग सभाव से जोसीले, इमोशनल और सब की मदद करने वाले होते हैं यह लोग उड़ zijा से बरे होते हैं और अपना हर काम उत्सायत होकर करते हैं यह लोग बहुत ज़्यादा ही इमोशनल होते हैं और इमोशनल ही हाट होने पर इन्हें दुख से बहlaraने में काफी लंबा समय लगदा हैं ये लोग एक बार अगर कुछ ठान ले तो उसे पाकरी रहते हैं इस महीने में जन्मे लोगों को हमेशा ग्यान पाते रहने का शोक होता है इनकी कलपना शक्ती बहुत अधीक होती है और विचा अरस्थिक होती है तो लोग शानत रहते हैं बिना मतलब किसी से भी बैर नहीं रखते हैं जब एक बर गुसा आजाए तो समझ जाओ कि अब ये किसी की बात सुनने वाले नहीं है हलाकि जितनी जल्दी इन्हें गुसा आता है उतनी जल्दी ये संत भी हो जाते हैं इस महीने में जन्में लोगों में फैशन की समझ कुछ ज़्यादा होती है कैरियर रासिफल 2020 के अनुसार ये वर्स कैरियर के मामले में काफी बढ़िया रहने वाला है वर्स की शुरुवात में आप किसी नए निर्ने के द्वारा नया कारे शुरू करेंगे और इस कारे में आपको अच्छी सफलता मिलने के भी योग है केरियर में आपको इस वस अपने भाग्य का भी पूरा साथ मिलेगा जैसे जैसे आप आगे भढ़ने की कोशिस करेंगे वैसे वैसे आप देखेंगे कि आप उन्नती के सिखर की और बढ़ते जा रहे है कारियत जातक इस वस संतुष्ठी का बाव रखेंगे क्योंकि जितनी मैनत आप करेंगे उसके अनुसार आपको पहिना मिलेंगे साल के मध्यभाग में आपको अपने कैरियर में उन्नती के मैत्पून अफसर मिलेंगे जिन से आप जीवन में आगे बढ़ेंगे इसलिए इन अफसरों का समय रहते भरपूर इस्क्माल करें और सामने वहार ले जितने भी अफसर आपको प्राप्तो उनका लाब उठाए इस वर्स आपकी रसनात मक्ता जोर पकड़ेगी और आपको आगे लेकर जाएगी वर्स के उत्रार्द में आपको पदोनती मिल सकती है इसके अतरिक सैलरी इंक्रीमेंट की भी पूरी संभावना है अपना वेफसाइ कर रहे लोगों के लिए भी ये वर्स अच्छा रहने के योग है हलाके आपको भी अपनी और से अधिक प्रयास करने होंगे कुल मिलाकर नोकरी और वेफसाइ के मामले में ये वर्स आपके लिए सांदार रहेगा प्रेम और वेवाईक जीवन रासिफल 2020 के अनुसार प्रेम और वेवाईक मामलों में ये वर्स आपके लिए बढ़िया रहने वाला है अगर आप सिंगल है तो आपके जीवन में कोई नया सक्स दस्तक देगा जिसके साथ आपका रिष्टा काफी बढ़िया चलेगा और अगर आप पहले से ही relationship में है तो आप अपने साथी की और पुन समरपीत रहेंगे और जीवन में उन्हें मैतो देंगे जिससे आपके बीच अच्छी bonding बन सकेगी इस वर्स आपको अपने partner से मिलने के भी कई मोके मिलेंगे इन मोकों में आप उनसे अपने दिल की बात शेय करेंगे इस वर्स आपके लिए सलाहिया है कि आप आपने partner को पूरा सम्मान दे उन्हों की बातों को भी मान दे एक दूसरे की बातों को समझ कर जीवन में आगे बढ़ेंगे तो आपके रिस्ते के लिए काफी फायदेमन रहेगा ये साल कुल मिलाकर प्रेम और वैवाइक म रामलों में यह वर्स आपके लिए खुश्यों से भरा रहेगा सिक्षा रासिफल 2020 के अनुसार चात्रों के लिए एस साल उपलब्दियों बरा रह सकते हैं प्रतियोगी परिक्षा की त्यारी कर रहे चात्रों को कुछ संगर्स के बाद सफलता दाएक पढ़ना मिलने की प्रतियों के लिए मैनत भरा साल हो सकता है चात्र ध्यान रखे कि मैनत के बिना कुछ भी आसान नहीं होगा इसलिए सफल होने के लिए कड़ी मैनत करने के लिए अपने आपको त्यार कर ले जिससे आपको उत्तम परिणामों की प्राप्ति होगी टेकिनिकल फिल्ड से जु 2020 के अनुसार आर्थिक मामलों में ऐसाल आपके लिए काफी अच्छा रहने वाला है आप इस वरस अपने बल्बूते पर काफी अच्छा धन कमाएंगे यदि आप थोड़ा समबलकर चलेंगे तो आप इस वरस अच्छा धन संचे भी कर्स पाएंगे और अपने आर्थिक स् इसार देनी से पहले सोच ले और अजनवी व्यक्ति पर बहुत जल्दी भरोसा ना करें। इसार आपको अपनी फैमली और मित्रों के साथ समय बिताने के काफी सांदार मोके मिलेंगे जिससे आपके रिस्ते में गनिष्टता बढ़ेगी। कुल मिलाकर पारावारिक जिवन के लिए वर्ष उत्तम रहने वाला है। स्वास्थ रासिफर 2020 के अनुसार स्वास्थे के मामले में वस आपके लिए अव्रेज रहेगा। स्वास्थ आपकी उर्जा शक्ती में व्रद्धी होगी और आप पूरे साल दुरुस्त रहेंगे। मांशिक और शारिरिक शम्ता में व्रद्धी मैसूस करेंगे और पूरे वर्ष स्वास्थ मैसूस करेंगे। अच्छी सेथ के लिए आप योग, अभ्यास और प्रनायम का सारा भी लेंगे। इस वर्ष आपको डेली रूटिन को नियमित रखना होगा। और फिटनेस एक्सरसाइज तथा योगा ब्यास जैसे क्रिया कलापों में स्वेम को फिट रखने का प्यास करें। कुल मिलाकर हैल्थ के मामले में भी यह साल आपके लिए उत्तम रहेगा।